आज तमबिट बनाएंगे ये चावल से गूड़ और चावल डालके इसके लिए एक ग्लास नारियल कसके लिया है एक ग्लास नारियल और एक ग्लास चावल का आठा एक ग्लास ये बहुत इज़ी है बनाना कोई भी बना सकता है मूमफल्ली को अर्षी तरह से बून के ऐसा दरतरा कीस लिया है तो आदा ग्लास मूमफल्ली और क्वार्टर ग्लास बुगरा पौडर करके लिया है और वन एंड़ा हाफ ग्लास गूड लिया है गूड को पाने डाळ के शिगला लेंगे देखे अभी एक खड़ाई में नारियल डाल रही है, पिगलाया हुआ, गूड इसमें डाल रही हैं, क्योंकि गूड में मट्टी होता है, तो इसलिए उसको पिगलाके डालेंगे, ये थोड़ा ऐसे ही बॉयल होगा, देखे इस लेवल पर जब बॉयल हो जाता है, थोड़ा ये एक पांच-दस मिनिट, जितना हम पानी डालते हैं उस अनुसार, इस लेवल में पाक देखने की जरुवत नहीं है, इस लेवल में अभी चावल का आठा डाल के अध्यतर से घुमाएंगे, घुमा के एक दो तीन मिनिट के लिए इसको पकाना है, देखे, कितना अच्छ बुगरा पाउडर करके रखता था ना, वो इसमें डाल रहे हैं, बुगरे का पाउडर, इसको भी अच्छितर से मेक्स करेंगे, इलाइची डाल रहे हैं, तिल, दो टी स्पून्स, तिल, मुँपली, जो चिलका उटार कर दरदरा पीस के रहा था था ना, उसको तोड़ा घी में ऐसा बून के, ये भी इसमें डाल रहे हैं, अब ये इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, देखे, घी भी एक केवी जितना घी पड़ता है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, देखे, अच्छा मिक्स हो गया है, इसको अभी एक ठाली में उतार लेंगे, ग्यास बंद कर लेंगे, इसको इस ठाली में उतार लेंगे, थोड़ा ठंडा होते ही, बहुत ठंडा नहीं, थोड़ा गरम-गरम में इसको करना पड़ता है, देखिए साइड साइड से लेते हुए ऐसा शेप देखे करते हैं देखिए लोई जैसा बना के जैसा शेप हमको चाहिए और करते हैं देखिए ऐसा यह खाने में बहुत अच्छा लगता है इसको साउत में तंबिट कहते हैं कितना सुन्दर लग रहा है तंबिट रेडी हो गया है गुड का स्वीट गुड और चावल का स्वीट रेडी हो गया है